आई एक्विरा देवस्तान लूनावला पांडों ने किया दा मंदिर का निर्मान पौर्णी कता के अनुसार यहां मंदिर वन में अपने निर्वासान के द्वारान पांचो पांडों भाईयों ने एक्विरा कुफा में मिलकर मंदिर की स्तापना की दी अग्यात्वास के दौरान माता एक्विरा पांडों के समक्ष प्रकट हुई और उनकी परिक्षा लेने के उद्देश्य उनसे कहा कि मेरा यहां एक मंदिर स्तापित करो लेकिन सुबा होने से पहले पांडों ने अपना वचन पूर किया मंदिर तक पहुचने के लिए करीब पांसो सीडिया चड़नी पर दिये और यहां कारला गुफाओं से गीरा हुआ है जो अब पूरा तत्वा विबाग द्वारा संद्रक्षिक है गुफाओं के पास स्तीत एक प्रमुप प्रिक्सल है देवता को रेनुपा के रूप म पूजा आजाता है और वहां चिरंदेजी या भगवान विष्णू के अवतार हमर रिशी परशुराम की माता है जुजा गुफाओं के टीक बगल में की जाती है जो कभी बुद्ध धर्म का प्रमुप केंद्र था मंदिर की मुक्या देवी एकवीरा आई है और उनके देवेग्या ब्रामन वत्वारा की जाती है और वहां कोलियो और सुनार समुधायकी फुल देवी भी है मंदिर में आगरी कोली लोग और कोली मच्वारों भी आते हैं एक वीरा आई मंदिर प्रशुबली के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है और पूली आदिवासी देवी को प्रसन्निक करने के लिए बकरियों मुर्गया चड़ाते हैं यहाँ अनुष्टन आदिवासीों के लिए बहुत महत्वा रखता है क्योंकि उनका मानना है कि यहाँ देवी को शान करता है और उन्हें नुक्सान और बुराईयों से बचाता है माना जाता है कि देवी के पास महान शक्तिया है और वहाँ अपने भक्त को नुक्सान और बुराईयों से बचाती है उन्हें शक्ति का प्रति कहा जाता है मंदिर से लगते ही कारला गुफा है कारला कीवस कारली में चट्टानों को काटकर बनाया गया है एक प्राचीन बोर्ट गुफाओं का परिसर है कारली में ग्राचीन बोर्ट गुफाओं का परिसर है है अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा सो प्लीज लाइक कमेंड शेर और सब्सक्राइब कीजिए